तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। तो स्वागत है एक और वीडियो के साथ। तो सभी लोग सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक कर लो, ठीक है। और देखो, मैं जानता हूँ कि बहुत दिन से मेरे चैनल पे वीडियो नहीं आ रहा था बिकॉज कि मेरा एग्ज़ाम था और फिर वाईफाई का ही प्रॉब्लम था कॉलेज में, तो इस वजह से मैं वीडियो नहीं डाल पा रहा था रेगुलर। तो आज से आप इस चैनल पर रेगुलर वीडियो मिलेगा, तो सभी लोग जुड़ जाओ जो भी बिहार इंजीनियरिंग में एडमिशन लेना चाहते हैं या बिहार पॉलिटेक्निक में I N M G N M जो भी है, बिहार में जितने भी मेडिकल या इंजीनियरिंग के एग्ज़ाम्स होते हैं सारे में एडमिशन के सारे प्रोसेस एंड इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स और कैसे क्या करना है सारे चीज़ के बारे में इस चैनल पर आपको मिलेगा, ठीक है। तो अभी हम लोग फ़िलहाल बात कर लेते हैं JEE MAINS का, ठीक है। JEE MAINS पेपर वन आपका कब का फॉर्म भरा चुका है, EXAM DATE भी रिलीज़ हो गया है और अभी एग्ज़ाम सिटी का, एग्ज़ाम सेंटर का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है JEE MAINS ने, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग देख सक देख लेते हैं कि कैसे डाउनलोड करना है आपको एग्ज़ाम सेंटर के बारे में। सबसे पहले हम लोग गूगल पे लिखेंगे सरकारी रिजल्ट, ठीक है। सरकारी रिजल्ट जैसे ही सर्च करेंगे यहाँ पे देख सकते हैं ओपन हो जाएगा और यहाँ पे हम लोग नीचे जाएंगे एडमिशन सेक्शन पे, ठीक है। एडमिशन सेक्शन पे जाके यहाँ पे देखिए N T A JEE MAINS जनवरी 2024 ऑनलाइन फॉर्म, ठीक है, इस पर क्लिक कर लेना है। और जैसे ही आप क्लिक करोगे और नीचे जाओगे तो यहाँ पे चेक एग्जाम सिटी आएगा, इस पर क्लिक कर लेना है। और यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म, रजिस्ट्रेशन नंबर मतलब एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थडे डालना है और फिर उसके बाद नीचे सिक्योरिटी पिन डाल के सबमिट कर देना है, आपको एग्ज़ाम सेंटर पते चल पता चल जाएंगे, ठीक है। तो इतने सारे काम आपको पहले कर लेना है, ठीक है। तो देखो आ, अब एग्ज़ाम सेंटर मान लो आपके एग्ज़ाम ट्वेंटी नाइन को है, ठीक है, या ट्वेंटी सिक्स को है और टाइम तो बहुत कम है, ठीक है। और आपको अगर बिहार में कंप्यूटर साइंस या सिविल ब्रांच सिविल ब्रांच चाहिए, ये सब ब्रांच चाहिए कोई भी कॉलेज में, तो आपको मिनिमम पैंतालीस परसेंटाइल से ऊपर तो लाना ही पड़ेगा, ठीक है। इतना लाने के लिए आपको पढ़ना तो पड़ेगा, ऐसे तो नहीं आ सकता है। हाँ, बहुत लोगों का आ जाता है तुक्का मार के, लेकिन आप तुक्का के चक्कर में मत रहना, ठीक है। पढ़ लो, पंद्रह दिन है, पंद्रह दस दिन है, जितना हो सके पढ़ लो, ठीक है। पंद्रह दिन भी नहीं है, गिन के पाँच, मैं बोलूँगा नौ दिन है, पाँच छः दिन सात दिन है, ठीक है। उसके बाद एग्ज़ाम से एक दिन पहले पढ़ाई नहीं होते हैं, ठीक है। तो आप लोग यूट्यूब पे लेक्चर देखो, फिजिक्स वाला का है, अनअकैडमी का है, बहुत सारे ऐसे ऐसे चैनल्स हैं जो अच्छे पढ़ा पढ़ाते हैं, ठीक है। तो उनका आप देख लो और पंद्रह दिन में जितना हो सके पढ़ लो, उतने में ही अच्छा आप स्कोर कर पाओगे, मुझे जहाँ तक लगता है। आ, तो आप लोग सही से पढ़ाई कर लो। अगर बिहार में इंजीनियरिंग में एडमिशन लेना है तो आपको मिनिमम देखो कितना भी परसेंटाइल लाओगे तो कोई भी ब्रांच मिल जाएगा, एक परसेंटाइल भी लाओगे तो कोई ना कोई ब्रांच मिल ही जाएगा, ठीक है। लेकिन अच्छे ब्रांच चाहिए, जैसे सिविल चाहिए, मैकेनिकल चाहिए, सॉरी सिविल चाहिए, मैकेनिकल चाहिए, फिर कंप्यूटर साइंस चाहिए, आईटी चाहिए, अगर ये सब ब्रांच चाहिए, ठीक है, तो आपको अच्छे परसेंटाइल लाने पड़ेंगे, ठीक है। जैसे कि फिफ्टी प्लस रहेगा और अच्छे ब्रांच प्लस अच्छे कॉलेज चाहिए, ठीक है। मतलब कि आपका ब्रांच भी अच्छा हो, जैसे सिविल ब्रांच हो, अब प्लस में कॉलेज भी ओल्ड कॉलेज जैसे एम आई टी मुजफ्फरपुर हो गया या गया हो गया, ठीक है, या तो भागलपुर हो गया, ये सब कॉलेज चाहिए तो उसके लिए परसेंटाइल भी अच्छे लाने पड़ेंगे। तो यही पंद्रह बीस बीस छः सात दिन है। इससे पहले भी हम, मुझे लगता है कि आप लोगों ने पढ़ा ही होगा सही से। जो इंजीनियरिंग का अपना आइडिया सोच रखे पहले से मुझे तो लगता है कि वो तैयारी किए ही होंगे, ठीक है। तो आई होप आप सभी अच्छे से तैयारी किए होंगे। तो देखो अभी EXAM का डेट आउट तो हो चुका है, सेंटर भी पता चल चुका है। तो हम, मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को बताऊंगा कि कैसे आपको आ, आ, करना है आगे का प्रोसेस, मतलब कि बिहार इंजीनियरिंग में कितने परसेंटाइल पे आपको कॉलेजेस मिलेंगे, कितने पे नहीं मिलेंगे, कौन से ब्रांच कितने पे मिलेंगे, 2024 में क्या सीट बढ़ेंगे या नहीं बढ़ेंगे, ये सारे डिटेल आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक कर लो, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखो।